जय श्री राम भक्तों, आपको कहीं पर भी कोई ऐसा व्यक्ति मिल जाए तो उससे तुरंत मित्रता कर लेना, मालो माल हो जाओगे। भगवान ने अपने भक्तों को अपने से भी बढ़कर बताया है। गीता के अध्याय छः के श्लोक नंबर इकतीस में कृष्ण भगवान कहते हैं कि जो पुरुष एक ही भाव से स्थित होकर संपूर्ण भूतों में आत्म रूप से स्थित मुझ सच्चिदानंद घन वासुदेव को भजता है, वह व्यक्ति सब प्रकार से बरतता हुआ भी मुझ में ही बरतता है। ऐसे व्यक्तियों के दर्शन, भाषण, स्पर्श, चिंतन, वार्तालाप करने से ही मनुष्य परम पवित्र बन जाता है। भागवत में राजा परीक्षित ने सुखदेव जी के प्रति अपने श्रद्धा में उद्धार प्रकट करते हुए कहा है, भगवान जिनके स्मरण मात्र से तत्काल ही मनुष्यों के घर पवित्र हो जाते हैं, उन्हीं आपके दर्शन, स्पर्श, पाद प्रलाक्षण और आसन आदि का सुअवसर मिलने पर तो कहना ही क्या है। हे महायोगिन, आपकी सानिध्य से पुरुषों के भारी से भारी पाप भी इस प्रकार तुरंत नष्ट हो जाते हैं जैसे विष्णु भगवान के सामने दैत्य लोग नहीं ठहरते। ऐसे मनुष्य जहाँ पर विचरते हैं वह स्थान तीर्थ हो जाता है और वहाँ का वायुमंडल पवित्र हो जाता है। श्री नारद जी ने ये कहा है। नारद भक्ति सूत्र में लिखा हुआ है, वे अपने प्रभाव से तीर्थों को सुतीर्थ बनाते हैं, कर्मों को सुकर्म बनाते हैं और शास्त्रों को सतशास्त्र बना देते हैं। अर्थात वे जहाँ भी रहते हैं वही स्थान तीर्थ बन जाता है, या उनके रहने से तीर्थ का तीर्थ स्थायी और उज्जवल बन जाता है। वे जो कर्म करते हैं वे ही सुकर्म बन जाते हैं। उनकी वाणी ही शास्त्र है और वे जिस शास्त्र को महत्व देकर अपनाते हैं वही सतशास्त्र समझा जाता है। स्कंद पुराण में लिखा हुआ है, जिसका चित्त अपार ज्ञान स्वरूप सुख सागर ब्रह्मलीन में है, उससे कुल पवित्र माता कृतार्थ और पृथ्वी पुण्यवती हो जाती है। और तुलसीदास जी ने तो ऐसे व्यक्तियों के लिए यहाँ तक कह दिया है कि मोरे मन प्रभु अस विश्वासा, राम ते अधिक राम कर दासा, राम सिंधु घन सज्जन धीरा, चंदन तरु हरि संत शरीरा।
इसलिए मनुष्य को उचित है कि ऐसी स्थिति प्राप्त करने के लिए भगवान के नाम, रूप, गुण, लीला, प्रभाव, तत्व, रहस्य का ज्ञान प्राप्त करें। तो अगर आपको कहीं पर भी ऐसा व्यक्ति मिल जाता है जो भगवान का भक्त है, अनन्य भक्ति करता है, हर समय बस उसके विचारों में ही खोया रहता है, तो उससे आप तुरंत मित्रता कर लेना, उसके चरणों में गिर जाना, उसे अपना गुरु बना लेना, इसमें एक परसेंट भी संशय नहीं है, आपको माला माल कर देगा, सभी दुख हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाएंगे। तो भक्तों, अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम।